Hello everybody, usury का क्या मतलब होता है, ये इस वीडियो में समझ लेते हैं, but before that, let's see, के how do we pronounce usury? हम इसको पढ़ते कैसे हैं, हम इसको पढ़ते हैं, usury, usury, usury का मतलब है, सूथ की गहर माकूल हद से जादा शहों पर रकम कर्ज देने का अमल, the action or practice of lending money at unreasonably high rates of interest, यानि के सूथ जो है, वो हम लोग एक शरा सूथ होती है, जो के government set करते है, या उसे उपर नीचे vary कर सकते हैं, लेकिन उसे बहुत, यानि के अगर government set करते हैं, 3% तो हम यह नहीं कह सकते हैं, कि हम 15 या 20% interest ले लें, तो अगर कोई late 10-20% ये गाओं में जादा रवाज हमने सुना था पहले के होता है, बहुत जादा सूथ मांगते हैं, तो उसको हम लोग usury कहते हैं, example से समझते हैं, एक और example से समझते हैं, no government should allow usury, किसी हकूमत को सूथ खूरी की अजाज़त नहीं देनी चाहिए, यानि कि गवर्मेंट के रूल्स इतने स्ट्रिक्ट होने चाहिए, कि किसी की हमत ना हो, कि वो इधर उसे उधर हो, और वो कब होगा, कि जब गवर्मेंट कोई सूथ खूरी क करें, तो उसको सजा मिले, तो ये इस sentence में कहने कि सूथ खूरी की इजाज़त नहीं देनी चाहिए, फ्रेंट्स वीडियो पसंद आई है, तो वीडियो को लाइक कर लीजेगा, चैनल को सब्स्राइब करके बिल आइकन प्रेस कर लीजेगा, ताके आने वाली ऐसी वीडियो